नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में लगातार दूसरे साल सुखाड़ के हालात, 30 अगस्त के बाद केंद्र को भेजी जाएगी रिपोर्ट। Jharkhand में लगातार दूसरे साल सुखाड़ के हालात हैं, इसको लेकर राज्य की ओर से 30 अगस्त के बाद केंद्र को रिपोर्ट भेजी जाएगी। Jharkhand सरकार के प्रतिनिधियों के मुताबिक तय अवधि तक लक्ष्य के बराबर राज्य में धान रोपनी नहीं हुई। बता दें कि पिछले साल भी खरीफ के मौसम में अच्छी बारिश नहीं होने के कारण सुखाड़ के हालात बने थे। इसको लेकर किसान काफ़ी परेशान है। मानसून देर से आने के कारण इस बार बिचड़ा भी देर से लगा था। इस कारण कई जिलों में अब भी किसान धान रोपनी कर रहे हैं। राज्य के आठ जिलों में कम बारिश के कारण 80 प्रतिशत से अधिक कृषि योग्य भूमि पर अब तक धान की रोपाई नहीं हो पाई। धान की रोपाई का सही समय एक जुलाई से 31 जुलाई तक माना जाता है। मानसून में देरी से या कम बारिश होने की वजह से काफ़ी किसान अगस्त के मध्य तक की रोपाई करते हैं। वहीं Jharkhand में 20 अगस्त तक 45 प्रतिशत धान की कुल रोपाई हुई है। धान की रोपाई के मामले में राज्य के 24 में से 8 जिलों में स्थिति काफ़ी गंभीर है। वहीं पलामू जिले में सबसे कम 2.96 प्रतिशत धान की रोपाई हुई है। Jharkhand में महिला रसोइया को मिलेगा आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना का लाभ। Jharkhand में पीएम पोषण योजना के तहत कार्यरत तिरासी हजार महिला रसोइया तथा संयोजिका को आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना का लाभ मिलेगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार ने सभी जिला शिक्षा अधीक्षकों को उन सभी रसोइयों का आयुष्मान कार्ड बनवाने के निर्देश दिए हैं जिनका कार्ड नहीं बना है। उन्होंने इसे लेकर सभी जिला शिक्षा अधीक्षकों को पत्र भेजा है। रवि कुमार ने इसकी प्रति स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव को भी भेजते हुए उनसे इस पर आवश्यक कार्रवाई का अनुरोध किया है। सचिव ने सभी जिला शिक्षा अधीक्षकों को अपने अपने जिलों के सिविल सर्जन से संपर्क कर प्रत्येक प्रखंड के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में आयुष्मान कार्ड बनाने को कहा है। जेएमएम ने जारी की 36 स्टार प्रचारकों की लिस्ट, Cm Hemant भी शामिल। डुमरी विधानसभा उपचुनाव के लिए सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने 36 स्टार प्रचारकों की सूची जारी की है। इनमें मोर्चा के अध्यक्ष शिबू सोरेन, कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन समेत कांग्रेस, रायत, भाकपा माले, जदयू के नेता शामिल हैं। स्टार प्रचारकों में प्रदेश कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे, कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम, प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर, मंत्री चंपई सोरेन, सरफराज अहमद, संजय सिंह, सत्यानंद भोक्ता, जलेश्वर महतो, खीरू महतो, रामेश्वर उरांव, विनोद सिंह, विनोद पांडे, सुप्रियो भट्टाचार्य, हफीजुल हसन, सुदीप कुमार, मथुरा प्रसाद महतो, योगेंद्र प्रसाद आदि शामिल हैं।
ईडी के समन पर कानूनविदों से विमर्श कर रहे सीएम सुप्रियो भट्टाचार्य। सत्ताधारी दल सुप्रीमो के महासचिव सह प्रवक्ता ने सुप्रियो भट्टाचार्य ने मंगलवार को पत्रकार वार्ता के दौरान कहा है कि ईडी के दोबारा समन पर मुख्यमंत्री की लीगल टीम विचार कर रही है। सीएम कानून के जानकारों से विमर्श कर रहे हैं। सीएम समन पर 24 को ईडी कार्यालय जाएंगे या नहीं, यह कह पाना उनके लिए मुश्किल है। राजनीति में बहुत तेजी से परिस्थितियां बदलती रहती है। सुप्रियो ने कहा है कि भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी को सीएजी रिपोर्ट, ओबीसी आरक्षण पर भी कुछ कहना चाहिए। उन्होंने सवाल किया है कि क्या बाबूलाल मरांडी डुमरी में सीएजी की रिपोर्ट उनके शासनकाल में ओबीसी आरक्षण 27 से घटाकर 14 करने, उन्नीस सौ पचासी के स्थानीय नीति बनाने वाले रघुवर दास और उनका समर्थन करने वाले आजसू के पूर्व मंत्री चंद्र प्रकाश चौधरी और रघुवर सरकार के द्वारा सीएनटी एसपीटी एक्ट में संशोधन करने पर इन विषयों पर कुछ कहेंगे। सीएजी की रिपोर्ट के बाद जेएमएम ने केंद्र सरकार के कई मंत्रालयों पर लगाया भ्रष्टाचार का आरोप। झामुमो प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने सीएजी की रिपोर्ट को लेकर केंद्र सरकार और भाजपा शासित राज्यों पर हमला बोला है। उन्होंने केंद्र सरकार पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाए हैं। इसके साथ ही बाबूलाल मरांडी द्वारा लगाए गए Cm Hemant सोरेन पर आरोप के बारे में भी कुछ जवाब दिया है। बता दें, Jharkhand की सियासत में इन दिनों आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला जारी है। आने वाले चुनाव को देखते हुए सभी राजनीतिक पार्टियां दूसरे पर आरोप लगा रही हैं और खुद को अच्छी बताने में लगी हुई है। वहीं Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने मंगलवार को भारतीय जनता पार्टी के ऊपर कई आरोप लगाए। इसके साथ ही सीएजी की रिपोर्ट को लेकर केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला। झामुमो की ओर से मुख्यमंत्री की ईडी के समन के बारे में भी जवाब दिया है। राष्ट्रपति भवन के भ्रमण पर पहुंचे एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय विद्यार्थी। राष्ट्रपति भवन के भ्रमण पर Jharkhand, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, राजस्थान और मध्य प्रदेश के छात्र पहुंचे। इस दौरान उन्हें राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से भी मिलने का अवसर प्राप्त हुआ। छात्रों का सर्वांगीण विकास हो, इसके लिए Jharkhand, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, राजस्थान और मध्य प्रदेश के एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय में पढ़ रहे 460 छात्रों को राष्ट्रपति भवन का भ्रमण कराया गया। एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय के स्टूडेंट को शैक्षणिक भ्रमण कार्यक्रम के तहत मंगलवार को राष्ट्रपति भवन का दौरा कराने का अवसर प्राप्त हुआ। यह कार्यक्रम जनजातीय मंत्रालय एवं राष्ट्रीय आदिवासी छात्र शिक्षा समिति के द्वारा तत्वाधान में आयोजित किया गया था। छात्रों के साथ एकलव्य विद्यालय के 40 शिक्षक भी इस भ्रमण पर पहुंचे। पुलिस का मुखबिर नहीं, नक्सलियों का समर्थक था अर्जुन, एसपी। पश्चिमी सिंहभूम के एसपी आशुतोष शेखर ने गोइलकेरा थाना क्षेत्र में नक्सली घटना से इनकार किया है। उन्होंने प्रेस रिलीज जारी कर स्पष्ट किया है कि जिस शख्स को पुलिस का मुखबिर बताकर नक्सलियों द्वारा मार डालने की बात कही जा रही है, वह शख्स पुलिस का मुखबिर नहीं बल्कि नक्सलियों का समर्थक था। उसकी मौत नक्सलियों द्वारा लगाए गए आईडी की चपेट में आने से हुई थी।
बता दें, पश्चिमी सिंहभूम के गोइलकेरा में जिस अर्जुन को पुलिस का मुखबिर बताकर मार डालने की बात कही जा रही थी, वह पुलिस का मुखबिर नहीं बल्कि नक्सल समर्थक था। स्वर्ण रेखा और हरमू नदी को बचाने के लिए मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री को पोस्ट कार्ड। राजधानी Ranchi की लाइफलाइन कही जाने वाली हरमू नदी और स्वर्ण रेखा नदी को बचाने का प्रयास लगातार किया जा रहा है। कई सामाजिक संगठन और लोगों द्वारा इन दोनों नदी को बचाने को लेकर कई पहल भी किए गए, लेकिन दोनों नदियां दिन प्रतिदिन सिमटती जा रही है। नदियों को सिमटते देख Ranchi के रहने वाले सुधीर शर्मा ने हरमू नदी और स्वर्ण रेखा नदी को बचाने के लिए एक मुहिम शुरू की है। इस मुहिम के तहत वह Ranchi के सभी स्कूलों में जाकर स्कूली बच्चों के माध्यम से पोस्ट कार्ड पर प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री के नाम पत्र लिखवा कर उसे पोस्ट करवा रहे हैं। इस मुहिम की शुरुआत मंगलवार को किशोरगंज के एलपी पब्लिक स्कूल के बच्चों के द्वारा कराई गई। Jharkhand में पहली बार बाल कलाकार प्रदर्शनी का आयोजन। सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों के लिए Jharkhand सरकार पहली बार राज्य में बाल कलाकार प्रदर्शनी आयोजित करने जा रही है, जिसके तहत 3 से 5 नवंबर तक Ranchi के आर्डरे हाउस में बच्चों द्वारा बनाई गई कलाकृतियों को प्रदर्शित किया जाएगा। इसको लेकर शिक्षा विभाग द्वारा पूरी तैयारी की जा रही है। इस 3 दिवसीय बाल कलाकार प्रदर्शनी में सरकारी स्कूलों के बच्चों के साथ साथ निजी स्कूलों के भी बच्चों द्वारा बनाए गए कलाकृतियों को प्रदर्शित किया जाएगा। राज्य शिक्षा परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी के अनुसार इस तरह की प्रदर्शनी Jharkhand में पहली बार आयोजित हो रही है, जिसमें राज्य के सभी सरकारी और निजी स्कूल के बच्चे भाग लेंगे और अपनी प्रतिभा को निखारने की कोशिश करेंगे। झामुमो जिला सचिव ने की बीजेपी अध्यक्ष बाबूलाल के खिलाफ एफआईआर की मांग। Jharkhand में झामुमो लोहरदगा जिला समिति के सचिव अनिल उरांव ने भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी पर प्राथमिकी दर्ज करने को लेकर सदर थाना प्रभारी को आवेदन सौंपा है। जिला सचिव ने थाना प्रभारी को दिए आवेदन में बाबूलाल मरांडी द्वारा मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और सोरेन परिवार पर दिए गए बयान को लेकर शिकायत करते हुए बाबूलाल मरांडी के विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज करने की मांग की है। Jharkhand में पुलिसकर्मियों का 50 लाख का निःशुल्क दुर्घटना बीमा करेगा SBI. State Bank of India Jharkhand police की सैलरी पैकेज के तहत सभी खाता धारक पुलिसकर्मियों का 50 लाख रुपए तक का व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा निःशुल्क करेगा। सोमवार को पुलिस मुख्यालय के सभागार में Jharkhand पुलिस व एसबीआई के बीच इस संबंध में समझौता हुआ है। डीजीपी की उपस्थिति में Jharkhand पुलिस के डीआईजी बजट डॉक्टर शम्स तबरेज व एसबीआई से Ranchi जोनल कार्यालय के डीजीएम देवेश मित्तल ने एमओयू पर हस्ताक्षर किया। इस दौरान कई अधिकारी भी शामिल थे। एमओयू के मौके पर पुलिस मुख्यालय की ओर से एडीजी मुख्यालय मुरारी लाल मीना, एडीजी अभियान डॉक्टर संजय आनंदवार लाटकर, आईजी मुख्यालय मनोज कौशिक, आईजी मानवाधिकार अखिलेश झा उपस्थित थे।
Jharkhand में 23 से 28 अगस्त तक भारी बारिश का अलर्ट। Jharkhand में 23 से 28 अगस्त को भारी बारिश का अनुमान है। 27 अगस्त को धनबाद एवं पटना के ऊपर एक चक्रवाती परिसंचरण बन सकता है। इसके प्रभाव से Jharkhand में 23 से 28 अगस्त के बीच भारी बारिश होने की संभावना है। Jharkhand में मौसम विभाग ने वज्रपात व मेघ गर्जन की संभावना जताई है। इसे लेकर येलो अलर्ट भी जारी किया गया। बता दें 26 अगस्त तक मौसम का हाल ऐसा ही बना रहने की संभावना है। देवघर, गिरिडीह, हजारीबाग, खूंटी, रामगढ़, Ranchi, सरायकेला, खरसावां, पश्चिमी सिंहभूम जिले के कुछ भागों में अगले एक से तीन घंटे में हल्के से दर्जे की मेघ गर्जन तथा वज्रपात के साथ वर्षा होने की संभावना है। मुख्यमंत्री आवास का घेराव करेगा पंचायत सचिवालय स्वयं सेवक संघ। Ranchi में राजभवन के सामने पंचायत सचिवालय स्वयं सेवक संघ का धरना पिछले 45 दिनों से चल रहा है। विधानसभा के मानसून सत्र के दौरान ये लोग विधानसभा घेराव करने भी निकले थे। इन्होंने कई रैलियां निकाली। अब ये अपनी पांच सूत्री मांगों के साथ मुख्यमंत्री आवास का घेराव करने वाले हैं। ये सभी अस्थायीकरण की मांग कर रहे हैं। सभी का आरोप है कि सरकार उनकी मांगों को अनदेखा कर रही है। सरकार हमारी ओर देख भी नहीं रही है। इनका कहना है कि हम पिछले सात साल से काम कर रहे हैं और हमें मानदेय नहीं दिया जा रहा है। Jharkhand में पर्यटकों के होम स्टे के लिए बन रही नियमावली। Jharkhand की Hemant सरकार पर्यटन के विकास के लिए होम स्टे नियमावली तैयार कर रही है। इसके तहत पर्यटकों को राज्य के अलग अलग जगहों पर स्थानीय घरों में ठहरने और खाने पीने की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। इससे पर्यटकों को प्रकृति की खूबसूरती के साथ Jharkhand के स्थानीय संस्कृति, व्यंजन और परंपरा से भी अवगत होने का मौका मिलेगा। होम स्टे से पर्यटन स्थलों के आसपास ऐसे लोगों को जोड़ा जाएगा जो पर्यटकों को ठहरने और खान पान की सुविधा उपलब्ध करा सके। इसके बदले में स्थानीय लोगों को पर्यटकों से किराए के रूप में एक निश्चित धनराशि भी मिलेगी। इस नियमावली के मुताबिक होम स्टे के तहत अलग अलग पर्यटन क्षेत्र में इच्छुक स्थानीय लोगों से आवेदन आमंत्रित किए जाएंगे। आवेदन करने वाले के व्यवहार, शिक्षा, सुरक्षा और स्वच्छता की पड़ताल के बाद उनको होम स्टे के लिए पर्यटन विभाग द्वारा पंजीकृत किया जाएगा। कृषि मंत्री बोले, Jharkhand के कई जिले सुखाड़ की चपेट में। Jharkhand के कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल पत्रलेख ने केंद्रीय रासायनिक एवं उर्वरक मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया के साथ हुई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में Jharkhand के किसानों की बात रखते हुए कहा है कि राज्य में सभी किसानों को उचित कीमत और समय पर खाद उपलब्ध हो सके, इसके लिए साहेबगंज, लोहरदगा और जमशेदपुर अथवा चाईबासा में रैंक पॉइंट का निर्माण अति आवश्यक है। बता दें, मंगलवार को नेपाल हाउस स्थित कॉन्फ्रेंस हॉल में केंद्रीय मंत्री से वे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बातचीत कर रहे थे। कृषि मंत्री ने केंद्रीय मंत्री से अपील किया है कि फ्रेट रेट में संशोधित कर Jharkhand जैसी सेमी हिल एरिया को राहत दी जाए। वर्तमान में जो फ्रेट रेट है वह काफ़ी कम है। उन्होंने कहा है कि इस वर्ष भी राज्य के कई जिले सुखाड़ की चपेट में है। अब तक मात्र अड़तीस प्रतिशत ही भूमि पर आच्छादन हुआ है, जबकि औसत से करीब तिरपन फीसदी बारिश कम हुई है। धन्यवाद।